अभी जो गरीब परिवार के लोग हुआ करते थे वो अपनी शादियों को अपने कम्युनिटी हॉल, जो बारात घर जिनको बोलते हैं, जो एमसीडी वगैरह के हुआ करते थे, उनको भी प्राइवेटीकरण कर दिया जा रहा है। तो मतलब वो भी प्राइवेट होने के बाद ओबियसली वो बड़े महंगे हो जाएंगे। तो इस पर आप कहाँ तक अपनी बात को रखेंगे?
इस बात को तो मैंने पहले ही कह दिया ना कि जो निजीकरण हो रहा है तो इस संविधान के पन्ने फाड़े जा रहे हैं।
जी।
अगर किसी को लगता है कि अब किसी दिन संविधान खत्म करने की घोषणा होगी तो गलत में स्कूल कॉलेज सारे पिट जाएंगे। अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ रही है, उसमें आपके लिए कोई जगह नहीं है।
जी।
हम्म? शिक्षा इतने महंगे कर दिए जाएंगे, आपके पहुंच से बाहर हो जाएंगे।
जी।
तो जब पढ़ेगा नहीं तो बढ़ेगा कैसे इंडिया?
जी।
तो वो तो उसी का पार्ट है ना। बारात घर तो छोटा सा एग्जाम्पल, आप सारी संस्थाएं
जी, रेलवे,
सब कुछ, रेलवे सब भट्टा बैठ जाएगा।
जी जी जी।
तो कुछ पूंजीपतियों के घर में संविधान रखा, रखा रहेगा, सरकार वहीं से चलेगी।
जी। आ, प्रोफेसर साहब, एक बड़ा अहम सवाल है, आप प्रोफेसर हैं और बच्चों को पढ़ाते हैं, और जहाँ तक पढ़ाई की बात करें तो पाँचवीं तक तो मिड डे मील खिलाकर, क्योंकि तीन से चार घंटे बच्चे पढ़ने जाता है, उसमें आधे दो घंटे के अंदर वो बर्तन धोता है या उसको खिचड़ी या दलिया जो भी कुछ बनता है उसको खाने में टाइम लगा देता है। और दूसरा जब बच्चा बड़ा होता है पाँचवीं के बाद तो आठवीं नौवीं तक फेल भी नहीं होता है। तो जहाँ तक जो समुदाय सबसे ज़्यादा है उसे बहुजन समाज कहा जाता है, पचासी परसेंट। जब पचासी परसेंट बहुजन समाज के बच्चे पढ़ेंगे नहीं या इस तरीके के सिस्टम में उलझे रहेंगे तो दसवीं कैसे पास करेंगे और प्रोफेसर, इंजीनियर, डॉक्टर जो बनेंगे वो कैसे बन पाएंगे?
वो अनपढ़ बनाने की तैयारी है या क्यों नहीं दिख रहा है?
जी।
मैं तो एक मिड डे मील जिस तरह से खिलाया जा रहा है उसके मैं खिलाफ हूँ।
जी।
अगर आपको इतना ही बच्चों के खाने का पड़ी है तो आप एक काम कीजिए, उनके पेरेंट्स को पैसा दे दीजिए महीना में।
जी।
और स्कूल खाना बनाने के लिए, प्लेट धोने के लिए, खिचड़ी बांटने के लिए नहीं बना है, स्कूल पढ़ने पढ़ाने के लिए बना हुआ है। तो आप उसमें क्वालिटी एजुकेशन दीजिए। दूसरा, जिस बच्चे को बचपन से ही प्लेट लेकर लाइन में खड़ा होने की आदत लग जाएगी तो उसके अंदर वो भाव, वो स्वाभिमान कहाँ से आएगा? उसको हर समय ये पॉलिटिक्स समझिए, ये कह के आपको नहीं हुआ कि आप हम क्या आदत डलवा रहे हैं, ऐसी परिस्थिति पैदा करेगा कि आप हर समय खड़े रहेंगे प्लेट लेके, तो बच्चों में स्वाभिमान कहाँ से आ पाएगा? तो हम इसके एकदम खिलाफ हैं। स्कूल खाना खाने के लिए नहीं, पढ़ने लिखने के लिए। पहले भी गरीबी थी, पहले सरकारी स्कूल चलते थे और उस समय हम लोग कहाँ से पढ़ के निकले हैं?
जी।
सरकारी स्कूल से ही पढ़ के निकले हैं। तो ये मिड डे मील एकदम पूरा बहुजन जमात को एकदम उसको मतलब स्वाभिमानहीन बनाने का पूरा तरीका है। पढ़ो न, हाथ में जब पढ़ने की बारी आई है तो हाथ में प्लेट पकड़ा दिया, स्लेट छीन लिया, अरे पढ़ाई कहाँ है ये बताओ ना।
जी।
तो ये पूरा उसी का पार्ट है जो मैं पहले कह चुका हूँ, और इसके इसके हम तो खिलाफ ही हैं मिड डे मील के, इस जिस तरीके से लागू किया गया।
जी। रविदासी समाज का जो मंदिर तोड़ा है, क्या मंशा है सरकार की उसके पीछे, वो बताएं।
आपकी कमर तोड़ने की, बहुजन जमात की कमर तोड़ने की, तुम कुछ नहीं हो।
जी।
और बहुजन जमात जब तक ईवीएम के खिलाफ सड़क पर नहीं उतरेगा, ईवीएम की सरकार, कोई फर्क पड़ रही? कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है? दो बार इस सरकार में भारत बंद हो गया, कई बार लाखों लोग सड़क पर उतरे, तो उसको तो लगता है कि आप वोट दीजिएगा, हमारा मशीन हमको कन्वर्ट करके दे देगा। तो आप ये अलग अलग जो देख रहे हैं, सहारनपुर, ऊना, रविदास मंदिर, आरक्षण का खात्मा, S C S T act, ये रोस्टर सिस्टम, ये अलग अलग नहीं है, एक ही एकदम चेक किया जा रहा है, लिटमस टेस्ट है।
एक ही घटनाक्रम के एक ही के अलग अलग पहलू हैं, इस बात को समझिए। तो जब तक ये कहाँ से आ रहा है इसका सोर्स? बोले शैतान की आत्मा कहाँ है? तो बोले तोते में है। तो इसका पूरा खेल जो है कहाँ है? ये ईवीएम में है।
मैं
वो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, आप करते रहो जो करना है।
जी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।